तो दोस्तों नमस्कार, मैं शैलेंद्र गौतम स्वागत करता हूं आप सभी का। प्यारे दोस्तों, आज आपके सामने SSC MTS और हवलदार को लेकर एक जानकारी साझा करना चाहता था और आपको पता है बहुत जरूरी भी है। हर बच्चों के मन में एक प्रश्न रहता है कि सर हम जो फॉर्म भरे हैं, जिस फॉर्म को हम अप्लाई कर रहे हैं, जिसका एग्जाम देंगे और अंतिम सिलेक्शन होगा, आखिर उस एग्जाम को पास करने के बाद हमें कितना पैसा मिल जाएगा, हमके सैलरी कितनी मिलने वाली है। तो भैया आज हम डिस्कस करने वाले हैं SSC MTS में हवलदार में ज्वाइन करने के बाद आपकी सैलरी कितनी होगी, आपको महीने पर आपके अकाउंट में कितनी सैलरी आने वाली है, इस पर डिस्कस करें बच्चों। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका जो फॉर्म है वो कब आ गए हैं भाई। 18 जनवरी से आपसे आपके फॉर्म आ गए हैं। कैलेंडर में पहले दे रखा था कि जो कैलेंडर था एसएससी ने निकाला था उसमें वैसे तो सेवेंथ ऑफ जनवरी डेट थी, लेकिन एक दिन के बाद लेट हुआ है, फॉर्म 17 जनवरी को आ गया है, ठीक है, 18 जनवरी को। और 17 फरवरी बच्चों क्या है, इसमें लास्ट डेट रखी गई है, यानी आप क्या कर सकते हैं, आप 17 फरवरी तक इसमें फॉर्म भर सकते हैं। और आपको पता है, मैंने आपको बता दिया था कि जिन बच्चों की उम्र 18 से 25 या 18 से 27 है, ठीक है, वो क्या कर सकते हैं, वो इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और डेट कब से आपकी देखी जाएगी, तो मैं आपको क्या बताया था भाई, 1 जनवरी 2023 को क्या है, 1 जनवरी 2023 को आपकी उम्र कितनी हो गई हो, 18 वर्ष हो गई हो, ये था। एग्जाम कब होने वाला है, तो आपको ध्यान रखना बच्चों, अप्रैल 2023 में इसका एग्जाम होगा। अप्रैल 2023 तक एग्जाम इसका हो जाना है। वहीं बात करें सर फाइनल सिलेक्शन कब तक हो जाएगा, आपको ध्यान रखना क्योंकि एसएससी ने ये बेड़ा उठाया है, हर एग्जाम में बार बार आपको कह रहा है वो कि भैया जल्दी से जल्दी सिलेक्शन देने वाले हैं। क्या जल्दी से जल्दी सिलेक्शन देने वाले हैं, इसीलिए ऐसा अनुमान है क्योंकि आने वाले जुलाई अगस्त में दोबारा से फॉर्म होना भरे जाने हैं ना इसके, तो अगर उसको भी देखा जाए तो जुलाई अगस्त तक इसका फाइनल सिलेक्शन आपका होना चाहिए, फाइनल मेरिट आपकी आ जाएगी जुलाई अगस्त तक, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, आपके मन में जो प्रश्न है, जिस प्रश्न को लेकर आखिर आप विचलित रहते हैं कि सर सैलरी कितनी होगी, अक्सर बच्चों के मन में ना, जो छोटे शहर के बच्चे हैं, गांव के बच्चे हैं, उनके मन में ये प्रश्न जरूर रहता है कि सर जिसकी हम तैयारी कर रहे हैं आखिर उसकी सैलरी कितनी होगी। तो बच्चों एक बार देख लो, अगर बात करें हम सैलरी की, ये सैलरी ना आपकी ये MTS के लिए भी है जो मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल वाले हैं, और हवलदार के लिए भी है, ठीक है भाई, हवलदार के लिए भी, क्योंकि सैलरी सेम रहती है, सैलरी में कोई भी चेंजेस नहीं है, ठीक है। आपको पता है अगर हम सैलरी की बात करें तो मैक्सिमम क्या, मिनिमम आपको, मिनिमम सॉरी मिनिमम आपको 30,000 सैलरी आपके अकाउंट में आनी चाहिए, ठीक है। अब 30,000 कैसे आती है, अगर बात करें बेटा दोनों का, MTS और हवलदार का, जो बेसिक पे स्केल होता है, ठीक है ना, जो बेसिक पे स्केल होता है उसको क्या बोलते हैं, इसको बीएसपी, बीपीएस बोलते हैं, बेसिक पे स्केल। वो लगभग कितना होता है, 18,000 रुपए होता है।
आप बोलोगे सर टीए डीए कितना मिलता है, तो मैंने सबको मेंशन कर दिया है। बेसिक पे स्केल के अलावा जो आपको टीए मिल, डीए मिलता है बच्चों, वो डीए कितना मिलता है आपको? आपकी सैलरी का 31% मिलता है। लगभग कितना हो जाता है? 5880। वहीं टीए कितना मिलता है बच्चों? 1749 मिलता है। अगर आप कहीं पर जाते हैं, रहते हैं, तो आपको पता है ऐसा तो है नहीं सरकार ने हर समय आपके लिए सरकारी जो क्वार्टर उपलब्ध कराए हैं बेटा, ऐसा तो है नहीं। तो आप अगर कहीं जाते हैं किसी भी सिटी में तो वहां पर आपको रेंट पर रहना पड़ेगा। तो सरकार ने निर्धारित किया है कि आप, आपको लगभग कितना महीने पर 5400 रुपये का महीने का किराया भी दिया जाए। अगर आप मेट्रो सिटी में जाते हैं कहीं पर तो मेट्रो सिटी का किराया थोड़ा ज़्यादा होता है, तो उसमें बढ़ोतरी भी हो सकती है, ज़्यादा भी आपको मिल सकता है। लेकिन आप क्या करेंगे, आपको पहले महीने की आपको वहां पर जानकारी देनी पड़ेगी कि मेरा पहले महीने का बिल इतना आया है। तो सरकार आपको इतना चीज़ें मुहैया कराती है। लगभग अगर बात करें तो सैलरी कितनी हो जाती है बच्चों, लगभग आपकी तीस के प्लस हो जाती है। तीस के प्लस सैलरी आपको मिलने वाली है एसएससी जी, SSC MTS और हवलदार के अंतर्गत। आपको इस बात को ध्यान रखना है, ऐसी छोटी नौकरी नहीं है, आपके जीवन में सुख लाने वाली नौकरी है। अगर आप बेहतर ढंग से तैयारी करते हैं तो आपको यह जो नौकरी है बेटा, ये आपके लिए बहुत ज्यादा मतलब प्रगति का कार्य करने वाली है। और आपको पता है वैकेंसियां भी कम नहीं है, वैकेंसियां भी कम नहीं है। अगर हम बात करें MTS की और हवलदार की, तो आपको ये बात पता है बच्चों, MTS और हवलदार की जब भी बात करेंगे तो इस बात को आप जानते रहे होंगे कि लगभग कितनी है, 10,880। ठीक है भाई, 10,880 जो पद हैं वो कहां पर हैं आपके, वो आपके MTS में हैं। और हवलदार की बात करें बच्चों तो लगभग कितने हैं, लगभग आपके 529 पद यहां पर हैं, 529 पद यहां पर हैं। तो आपको ध्यान रखना है और दोनों को केंद्र बिंदु मानकर एक बात ध्यान रखनी है कि आपका जो एग्जाम है, है ना, जो आपका एग्जाम है वो भी आपको फोकस रखना है। वो कब होना है भाई, अप्रैल 2023 में। ठीक है, अप्रैल 2023 में एग्जाम होना है। फोकस रहिएगा इस एग्जाम को लेकर, क्योंकि यहां से पूछे जाएंगे भैया क्या बेहतरीन ढंग से प्रश्न। और आपका सिलेबस मैंने आपको बता दिया लास्ट वीडियो में, हालांकि यहां भी बता, बता दूंगा आपको। इसमें मैथ और रीजनिंग जो आएगी, मैथ और रीजनिंग जो आने वाली है बेटा, ये क्या है, ये सिर्फ क्वालिफाइंग है। ठीक है, ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, क्वालिफाइंग है बेटा। यहाँ इसके नंबर फाइनल मेरिट में नहीं जुड़ेंगे। उसके बाद जो क्या आएगा, उसके बाद जो जी ए है, डी, ठीक है, जी के जी एस है, जी के जी एस है और करंट अफेयर्स है, इसके नंबर और इंग्लिश के नंबर आपके जुड़ने वाले हैं। और ये कितने भाई, ये 25 क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे और 25 क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे, जो कितने नंबर के रहने वाले हैं, जो आपके पचहत्तर पचहत्तर नंबर के, यानी एक प्रश्न आपका 3 नंबर का है बेटा। और इसमें नेगेटिव मार्किंग कितनी है, तो आप बोलेंगे सर 1/3 की नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। आपके मैथ और रीजनिंग में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो ये आपका मोटा मोटा सिलेबस है, आपको पे स्केल मैंने बता दिया है। यही कुछ चीजें हैं जो आपके एग्जाम में आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाली हैं। ठीक है भाई, तो ऐसे ही इसी प्रकार से करिए तैयारी। और मैं आपको बता दूं ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी, ठीक है, ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी से ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी से बच्चे क्या आने वाला है आपके लिए SSC MTS और हवलदार को लेकर, ठीक है, SSC MTS और हवलदार को लेकर किसने भाई आपके wifistudy studios पर, wifi study, wifistudy studios पर क्या होने वाला भाई, स्टूडियोज पर एक बैच आ रहा है बच्चों, प्रहार बैच, ठीक है भैया, प्रहार बैच आ रहा है और यह बैच बच्चों आपको ज्वाइन करना है। इस बैच में टोटली फ्री, पूरी की पूरी क्लासेस फ्री हैं आपको, मैथ हो, रीजनिंग हो, जीएस हो या, या आपका इंग्लिश हो, सभी का सभी सिलेबस आपको कंप्लीट फ्री में कराया जाएगा। तो आपको इसको ज्वाइन करना है, जिसके अंतर्गत बच्चों क्या है, जीएस मैं कराने वाला हूं। लगभग आपके जो 75 नंबर आपको मिलने वाले हैं, 75 मार्क्स मिलने वाले हैं, वो मैं आपके साथ आपकी तैयारी में आपकी हेल्प करूंगा, ठीक है भाई। तो ये आपकी तैयारी में एक रणनीति का एक सहारा हो सकता है, ठीक है। इसको ज्वाइन करिए बच्चों। और मैं आपको बता दूं, मेरी रेगुलर क्लासेस भी आपको ध्यान रखना है, सुबह करंट अफेयर्स चलती है और शाम को 8 बजे की जी चलती है, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए, thank you so much, आपके लिए चीज़ें बहुत हेल्पफुल रहेंगी। धन्यवाद।